हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हलो नमस्कार जाहंद आज का टापिक हिंदी है हम लोग एक तारीक से लाइब बैच शुरू करने वाले हैं कर लेते हैं तो उससे पहले हिंदी को देख लेते हैं इसे अध्याम के त्यारी करने वाले के लिए यह रामबान सिध्ध होगा अच्छा होगा पढ़क देख लें कि इसने पढ़ना क्या है में सबसे पहली बात यह कि स्लीवस क्या है लीवस हिंदी में क्या क्या हम fried भासा यूम हिंदी भी पाषा है लंग्वेश दिसकी बारे में की बारे माला के के बारें प्ढणना है संघ्या सवरो नाम विशेशन क्रिया विशेशन समास और कारक काल वाच्य उफसर्ग प्रत्य है को रे कि प्रते क्या पढ़ने वाली चीज है बताएं कि कैसे पढ़ने वाली चीज आई सारा प्रते लिंग भचन वाक्य की प्रकार माक्य-शुद्धि क सहते कायतिहास के बारे में भी थोड़ा देखेंगे रस छंद लंकार और पत्रिलेखन इन सब के बारे में हम लोग डीटेल्स में पढ़ेंगे डेटेल्स का मतलग जितने जाओर थगुद्न हाइं पुढ़ेंगे इतना डेटास साहित वाले बिद्धार्थिक कितर है डेटील्स में नहीं जाएंगे अमलोग हिंदी की तौर पीसे पुढ़ रहे हैं से दूर पीसे पुढ़ेंगे बिचार बीनिमय है का मतलब कि विचार मतलब आपके मस्तिक्स में जो कुछ भी विचार आ रहा है किसी चीज के बारे में जो कुछ भी आप सोच रहें मस्तिक्स में वहीं विचार है और जब उसको एक स्प्रेस कर देंगे किसी को कह देंगे या लिखित रूप में कह दें किस ऐसी को मोखी को बोलकर का दें संकीतों कीरूप में हिसारा कर दें किर आँक मार के विचारव बीनिम्हें हो जाएगा घ्र से विश्वे finger komun का आदान परदान हो जाएगा तो तो बीनिम्हें 서क लेगे principle का मेरभी मेर सब्सक्राण को ध्यान देंगे भासा की विशेष्टायं जो है अधिक जब बच्चा पैदा होता है तो बोलता जरूर है आगर क्या बोलना है यह तो समाज सीखा जाता है , न थो नहीं होता है अगर भासा का अंतिम स्वरूप होता नहीं होता अगर भासा कभी बदलती नहीं हम हम लोग संस्कृत से संस्कृत से बयादिक संस्कृत फिर लवकिक संस्कृत इसके बदपाली प्रैकृत इस प्रकार से बदलते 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 फिर हिंदी तक आ गए हम लोग यानि कि अगर इसका मतलग कि भासा बदलती है और भासा बदलती है यानि कि इसका अंतिम नहीं होता इसलिये परिवर्ध तनसील होती है तब हम संस्कृत से लेकर आज तक हिंदी तक धाशा का मानक श्रूप अवर्ष होता है लही होता है लेकिन उसका मानक मानक यह होता आ लिखना है तो आईसे लिखा जाएगा को लिख nå निरृदारिटा निरृद है जब उसका विष्ताव होगा उस मानक में दीर किया जाएगा वीहाल न dato होगा हो सो इसार कि आप पिन से पाटीन कियों कि पर किसे सुधार क्यों कि आप जब तक भासा को अच्छा समझते नहीं होंगे तब तक कठीन लगेगा जब आप भासा को अच्छी तरह समझ जाएंगे तो आपके लिए सरल हो जाएगा तो इसलिए भासा कठीन से सरल की और अगरसर होती है भास आको सीखने के तीन प्राकार की होगताएं आवर्षक हैं तीन प्रकार की होगताएं आपके पास होने चाहिए जिग्यासा when पानी नहीं पीना चाहता है तो जानवर के पास पानी लेकर जा सकते हैं लेकिन उसको पिला तो सकते हैं क्योंकि उसकी जिग्यासा नहीं है तो आप किसी कोई सीखना अगर नहीं चाहता है तो आप सिखा सकते हैं फिर भी नहीं नहीं अब आप कहें कि कोई पीछा कर रहा है लड़की का या कुछ किसी का भी उसका जिग्यासा है यह जिग्यासा है सही बात है जिग्यासा है लेकिन उसका अनुकरण कर रहा है अनुकरण कर रहा है तो अच्छी बात हलंग कि नहीं है लेकिन कहने का मतलब कि अनुकरण करना क्या ह कहीं अच्छा भी है कहीं अच्छा नहीं भी है वो डिपेंड करता है कि सब्जेक्ट में लिया गया है तो अनुकरण अभी क्या करेंगे अभी भासा को अगर सीखना है आपको तो जिग्यासा आपके पास होनी चाहिए आपके पास अनुकरण होना चाहिए यानि कि जो टीचर शिखा रहे या किताब सिखा रहे यहां से अनुकरण करेंगे एंगी कि पुछा यहां पर आप अभ्यास पर आप अभ्यास अगर नहीं करेंगे तो भूल जाएगा है यह ऐगाF exposure language ठैसे होता है is जल्दी नहीं भूलता है चले ora डिन जो होता है वह जल्दी नहीं भूलता है चले एक बाष चीहलियों एक और चीए के ओंस अधितनी होताकि कि होता है अलंग्कि भूलता जल्दी भूल जाती है आधी स्पिक इंग्लीष चीमी Article लेकर आप जाकर कोचिंग में स्पीकिंग कॉर्स लिए और इंगलिस सीख गए उसके बाद उसका भ्यास नहीं करेंगे तो इस फिकिंग कॉर्स फिर से लना पड़ेगा अब भूल जाएगा भासा का विकास क्रम आपसे पूछ लिया जाता है कभी कभी सुनना बोलना पढ़न और लिखना तोन ना और बूलना जो है जन्म जात है जबकि पढ़ना लिखना जन्म परांत है जन्म के बाद बेक्ति जब समाज में आता है जब बेक्ति एक बच्चा जब होता है तो वो सुनना जानता है आप उसे कुछ बोलेंगे तो वो सुन लेगा आपकी बातों को और बोलना भी जानता है क्या बोलना है वो नहीं जानता है लेकिन बोलना जानता है जब पैदा होते ही जानता है त यह दोनों जन्म परांत है जन्म के बाद इस सिखता है तो पढ़ना और लिखना तो इसको याद करने के लिए सुबोपली यानि की पहली कंडिशन क्या है सुनना दूसरी कंडिशन क्या है बोलना पहले वह सुनेगा आप उसे समझाएंगे बटा यह पापा बोल यह जो कुछ भी समझाएंगे तो वह पहले सुनेगा आपकी बातों को उसके बाद धीरे-दीरे कानुकरण करेगा नहीं बोल पाएगा फिर नहीं बोल पाएगा धीरे-धीरे-धीरे-धीरे बोलना सिख जाए लेकिए अधिकांस जगह आपको पढ़ना पढ़ना पाले मिलेगा तो सुभो पॉलिस आप याद कर सकते हैं नेक्स्ट है कि भासा तीन प्रकार की होती है माउखिक भासा लिखिद भासा और सांकितिक भासा मतलब जो बोलकर और सुनकर कि विचार बीनी में जहां बोलकर और सुनकर किया जाता है वहां माउखिक भासा होती है लिखित भासा में विचार बीनी में लिखकर और पढ़कर किया जाता है और संकितिक भासा में विचार बीनी में संकितों के द्वारा और देखकर किया जाता है जैसे कोई आदम है बोल रहा है किसी को बोल रहा है I love you तो बोल लिए I love you to तो यह क्या हुआ एक मौक इक भासा उबार क्या हुआ गांने कि बोलकर विचार भी संदी हो गाए बå उसने क्या प्ल करें लेटर लुक दिया लेटर लिख दिया I love you अब उसने भी लिख दिया, I have you too, तो क्या हुआ है, ये लिखित रूप में बिचारों का आदान प्रदान जो है, बिचार बीन में जो हुआ, वो लिखित रूप में हुआ, लिख कर, एक ने लिख कर दिया अपना बिचार, दूसरे ने उसके बिचार को पढ़ लिया, एनि कि जिस प्रकार से बुस्ते के हम पढ़ते हैं, वो क्या है, विचार में लिखित रूप में है, पत्रिकाएं पढ़ते हैं, समाचार पढ़ते हैं, ये सब लिखित रूप में है, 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 ये जनकेतों के दवारा और देखकर जैसे और ऑब इसे ही हिल हाथ ही फारिप है किसी ने हैus प्रदस्टित के दवारा और देखकर बिचारवीन में किया जाता है वहां पर संकेति भषांएं जैसे कि जैसे है कि एसे रास्ते में जाता है कोई और रास्ते में नाइट को यह बाहर वहां से घर से बाहर उसको संक्यति भासा होती है लिखित भासा पर इस प्रकार से तो पर साइन बोड लगा है इस साइन बोड लगा है इस परकार से इस क्या अर्थ हुआ कि रोड मुड़ा है लेकिन एक रिखा तो है कि रोड कोई नहीं कि लिखा तो इसलिए ने सभी संकेत पर जैसे आप रोड तो संकेतिक हो गया है तो जब तक किसी सार्थक धोनी का उचारण नहीं होता है तब तक सभी धोनियां संकेतिक होती है सार्थक ध्वनी का मतलब किसी लीपी में जो मानक तै किया गया है वो मानक के अनुसार और जब तक किसी सार्थक सब्द का प्रयोग नहीं किया जाता है तक सभी चिन हैं सांकेतिक होते हैं कोई चीज़ बात सार्थक सब्द का मतलब किसी लीपी में जो मानक तैक किया गया है सबसे सरल भासा जो है मौखिक भासा है और सबसे कठीन भासा सांकिति भासा है सबसे सराल भासा क्यों है कि आप किसी को भी कुछ बोलेंगे इसे कोई चीस समझने की जौरत में बोलेंगे इस ईक्सप्रेशन में आप वह आपको समझ लेगा अगर लेखी धॉसा होगी तो किताब अगर मेंहीं कुछ कर किताब+, किताब को रहे हैं उसके सब्द को तो समझ रहे हैं लेकिन वो किस इक्स्प्रेशन से लिखा है उसके अभिव्यक्ति क्या होती है अंदर के उसको समझने में कठिनाई होती है उसमझ जल्दी नहीं आती है तो इसलिए बोलते हैं कि एक ही वाक्य के बहुत सारे आर्थ निकल सकते हैं क्यों निकल सकते इसलिए त आज़ो है मौकिक भासा होगी क्योंकि जो आब बोलने वाला होता है सुनने वाला डायरेक्ट उसको समझ लेता है तुरॉंद में इसलिए होगी मैं भी बताया कठीन क्यों होगी कठीन इसलिए होगी क्योंकि उसमें अभिवयक्ति नहीं आप ध्यान देंगे इस बात को सबसे सरल भासा होती है संकेतिक भासा होती है सबसे सरल भासा मौखिक भासा सबसे कठीन भासा सांकेतिक सब्सक्राइब निकलते हैं जैसे हाथ मिलाना जो दोस्त आपस मिलेंगे यानिक दूसरे का अभिवादन करेंगे लेकिन वहीं आखाड़े पर तो पहलवान जाएंगे तो भी हाथ मिलाएंगे वह तो अभिवादन करने के लिए हाथ मिलाने का और दोस्तों के लिए लाता है तो आइसे हाथ मिलाता मतल हम आ गए मिला कही है करना होता है और कब जाता है तो भी हाथ हिलाता है हा कौ के लिए हाइए के लिए दोनों के लिए हाथ हिला तसाहिल आ सकता है तो यहां दो अलाक लगर निकल गए इन सान असक्ते कि क्या इस क tame कोई के आधि कर चाला कोई चल रहा है कोई अच्छी अच्छा को स्वा कोई चालो समत्राइब जाते है अब गा assessments तो क्या होता है उसको एक अब्यक्त करने का एक अब्यक्त करने का स्वागत को एक तरीका होता है ताली बजाकर लेकिन हम जाते हैं और अपने दोस्त को बुलाना होता है यह हम जाते हैं बिन निश्चित नहीं होते हैं हैं तो गली मिसे बल संकेतं के अर्थ तो इसलिए सबसे कठीन भासा सांकेतिक भासा होती है कि यह कृति संस्क्रण विद्याग्रंद रचना पुष्टक जो भी कुछ भी कह लें तो ब्याकरण वह चीजाय वह जो हमें उचारण के बारे में लेखन के बारे में और प्रयोग के बारे में कि समझ पर्दान करती है वह ही ब्याकरण पाएं कि कि इसी वर्ण का उचारण किसा प्रकार से करना सा«ई नग से और लेखन उसको लिखना भी साई निवाति किस फ suf θ capac, वह ही मानकता संस्कृत तो संस्क्रित में दो रुपम पहले बदला एक वैदिक संस्क्रित और एक लाउकिक संस्कृत जिसमें वेद पुरान उपनिसद लिखे गए का मतलब ही होता है वेद प्लस एक तो वैदिक संस्कृत में वेद पुराण उपनिसद यह पंद्रव सब्सक्राइब का रिकाल है इसमें आप करेक्ट आपको करेक्ट इस पर विवाद नहीं करना क्योंकि किसी विभासा का विकास एक दुदिन में चार दूमें आज दो चार बर्स में नहीं होता है उसको भिक्सित होने में कई वर्सों का समय लगता है तो इसलिए डेट पर विवाद नहीं खड़ा करेंगे कि वैदिक संस्कृत जो है पांसों बसी मारा जिसमें रामायण और महाभारत लिखे गए हैं लोक कि संस्क्रित में अब बैधिक संस्कृत क्योंकि साहित्य संस्कृत का आईक रूप था तो इसमें कठीन कठीन सब्दत है तो यह समान ने प्रचलन में नहीं आया और यह बिलुप्थिक एक गार पचल लौकी का जब रूप बदला थोड़ा बहुत रूप इसका बिगड़ा तो हमें मिन देखने को मिला एक पाली भासा पाली भासा में बहुत धर्म इससे में बहुत धर्म चल रहा था और त्रीपिटेक लिखे गए पाली का विकास पान सब से पांस सब बीसी से किबाद सकते हैं इसे बहुत धर्म रुप लिके गए प्राकिस के बाद पाली का बीगड़ा यह नहीं कि लोगों क्या होता है रूप बिगड़ता है ना जैसे रामेष्वर जैसे सपोज करें रामेष्वर किसी का नाम है और भूबते हैं रमेसर का हलब ठी या आप देखें होंगे इसे बोलते हैं तो इसे प्रकार से रूप बदलते हैं लोगों के बीच में उसके रूप बदलते रहते हैं तो रूप बदलने के कारण पाली से विरूप बदला धिरे-धिरे और विकास हो गया प्राकृत का एकacağım एडी-से-पांच वॉट प्राक्रत भासा लिखे गए हैं उसके बाद अप भ्रंश भासा प्राकृत भासा का जब रूप बिगड़ा सब्दों में परिवर्टन हुआ तो आप भ्रंश भासा आई है और आप भ्रंश भासा एक पांसव एडी से लेकर एक खजार एडी तक क्या स्पास मान सकते हैं और अब भ्रंश भास और उन्ही सातों में से 1,2,3,4,5,6,7 है और उन्हीं सातों में से एक प्रकार है टाओर सायनिय भ्रंसौर और साइनिय भ्रंस से ही 1000 एडिक के बाद हिंद्य का विकास हुआ है अब भ्रंस के साथ वहत यहां पश्चिमी हिंदी राजस्थानी और गुजराती इससे पश्चिमी हिंदी राजस्थानी और गुजराती भसाओं का विकास्वा है पैसाची से लहंदा और पंजावी भसाओं का विकास्वा है निकी पश्चिमी भारत के खेत्रों में प्राचड से सिंधी भासा का विकास्वा है, खस से पहाडी हिंदी का विकास्वा है, यानिकि उत्राखंड और हिमानचल प्रदिसवाले छेत्रों में, महाराष्टी से माराथी भासा का विकास्वा है, यानिकि महाराष्टा के छेत्रों के आसपास, अर्ध मागधी में से और इससे हिंदी का बिकास है न कि पस्च में हिंडी को हिंदी कहते हैं पस्च में हिंदी का विधान के आठ तो कबिल वाइस भसाओं को मानेता दी गई गई है और हिंदी एक कैसी भास है तो राज बास है ये कहां लिखा गया है सम्विधान के भाग 17 में लिखा गया है अर्टिकिल क्या है 343 से 351 तक राज भासा एक होती है राश्ट भासा एक होती है राज भासा एक होती है मात्री भासा के राज भासा राश्ड भासा मात्र भासा एक भासा और एक बोली आजाएंध एकट Ministry बोलने लगते हैं बौली को भासा बोलते हैं यानी कि भासा करूप ले ले लेती है राश्ट भासा का मतलब कि किसी एक राश्ट के द्वारा किसी एक राष्ट के द्वारा पूरे देश में अधिकांस लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भासा राष्ट भासा कालाती है हलांकि हमारे भारत में अधिकांस लोग हिंदी बोलते हैं लेकिन हिंदी राष्ट भासा नहीं है हिंदी राज भासा है राज भासा किसे बोलते हैं राज भासा का मतलब कि किसी राज जी के द्वारा एक मानेता प्राप्त भासा ही राज भासा कहा लाती है तो किसी राज जी के द्वारा एक मानेता प्राप्त भासा जो है राज भासा कहलाती है तो हमारे भारत राज में हिंदी एक राजभासा है यह मे अपने समाज से प्रारंबिक पिक्षा के साथ शीखते हैं और जैसे हम छोटी होते हैं तो अपने परिवार से अपने समाज से आपने माता पिता से जो भासा सखते हैं मातरिभासा कहते हैं तpta सब intermittent सब्सक्राइब अक्रावन के तीन होते हैं siete होता है एक होती है। एक पर बढके संधिक बारे में कि कि वोर्न पढ़ने वाले हैं माला और संधी के बारे में माला के बाए में और माला सीख लेंगे के तभी संदी समझ में आएगी तो वनमाला और संधी के बारें पढ़ने वाले हैं क्योंकि ये वर्ण से अधारित हैं ये बन विचारण नामी ये वर्ण की वरन को और को एक बेश्थित करें में रखना ही वढ़ा खलल आता है वो रॉनों का योग जहां होता है संदी क कभी कासो होता है तो कि यह फीयंौ पैधार पमें कई लुट सेम है कि पती अतलों के अधार पर वियुट छित्पत्ति के अधार पर अर्थ के अधार पर बिकार के अधार पर शब्द vowels परिवर्तन के अधार सब्द सणरचना के अधार कर सब्द रिष्परिकार को होते हैं 一 वाक के विचार में वाक के सुध्धि के बारे में या वाक के सुध्धि के बारे में या अंसेंट पैसेज के बारे में यह सब जो है कि वाक के विचार में आते हैं कि वर्ण विचार हमने बताया भासा के तीनंग होते हैं भासा के वारणों से ही शब्त बनते हैं माला और संदिक के बारे में पढ़ेंगे सब्द विचार में उत्पत्ति के अधार पर विकार के अधार पर अब परिवर्तन के अधार पर सब्द रचना या सनरचना के अधार पर सब्द परकार के होते हैं तो जो अईसे सब्द जो संस्क्रित आज भी है परसली परसलान में हैं हिंदी में तो संस्क्रित के नि गए उन्हें टथ सम बोलेंगे और संस्क्रित के द्वाराण कर लिया गैं बीदेी सब ओलेंगे और कई भासाओं को मिलाकर संकर भासा बोलेंगे तो आजयेगा डिप्षा tutto कहां से वहां क्या संस्किर से उत्पन हुआ है क्या है क्या देश में उत्पन हुए यह कई मैं भासाओं की मिलाकर तो यह स्कों पर उत्पन के अधर प्यूत्पत्ति का मतलब कि भी प्लस उत्पत्ति का मतलब हुआ हुआ कि वह किस प्रकार का बना है क्या रूड है क्या एक उसको तोड़ा नहीं जा सकता है क्या अगर तोड़ा ज़कता है तो कैसे तोड़ा ज़कता है तो तीन प्रकार से आता है और योगुड़ुड का मतलब कि वह बिल्कुल रूड़ हो गया है जैसे बोलता है यह जोड़ा फर्ला सब्सक्राइब होता है अब उंहें निकलते हैं दोनों बिशेशन करिया निरर्थ के आधार पर निरर्थक होते हैं जी है je सब्सक्राइब रचन काल और कारग कि अधारग तब रचन के अधार पर विचार रचन सब्द है तो संधी समाश उफसर गरप्रत्थ यह पर संधी हम लोग पढ़ चुके हैं यहीं पर पीछे वाले संधी पढ़ चुके होंगे तो इसलिए यहां से संधी नहीं पढ़ेंगे इन तीनों को पुढ़ेंगे इस प्रकार से हमें पढ़ना होगा और इस प्रकार से हो गिसमें वाकbly सद्धी के बारें पढ़ेंगे और अन्सीन पेसेज के बारें पढ़ सकते हैं भाषा जो है हमने अभी बताया कि तीनंग होते हम वरंड सब्द और वाख्या है वरण जो है उसका अर्थ नहीं होता है को किया अर्थ हुआ को है को है cheg ऑ है तो है नो है, ओ है, आ है, इसका कोई अर्थ हुआ, अलग अलग किसी के तो कुछ अर्थ नहीं होता है, अब वर्न का अपना कुछ भी अर्थ नहीं होता है, लेकिन कई वर्न जब एक साथ मिल जाते हैं, तो एक विशे सब्द का निर्माड कर लेते हैं, तो सब्द का अर्थ होता है, इसलिए इन सब्सकी अर्थ होता है और कई सब्दों से वाक्छा बनते हैं। जब सब्द का अर्थ होगा तो इन सब्द का और वाक्छा अर्थ होता है। इसलिए अगर पूछा जाएं कि अर्थ के याधार बतायें। eight.me 10 और बन जाएगा काम इसका अर्थ होता है काम का तो इसलिए जब वर्णों का ब्यवस्थित क्रम यानि कि वर्ण एक ब्यवस्थित में मिलकर सब्द बनाते हैं तो इसका अर्थ होता है अर्थ के अधार पुछा जाएं सबसे छोटी काई तो अर्थ के अधार P B सबसे चोटी ये वर्ण होगी ुसके सिसके बाद सिसके बाद सबसे बढ़ी वाक्या हुआई लेकिन अर्थ कुछ लागत mamy अर्थ के अधार पडोगे सब्द और वाक्या तरफ की बात करें एक सब्द है तो है काम एक अर्थ तो है ने के कि राम काम। नया कि कि ईसका क्या रहा है कि या कुछ नहीं है और निकलता ये भवारत नहीं निकलता है सभी सब्द हैं और सभी सब्सक्दों को अर्थ तो आपको समझ में आ रहा है लेकिन इसका भावार्थ समझ में नहीं आ रहा है लेकिन इन्हीं सब्दों को जोड़कर एक वाक्य बना दिया जाए जैसे बोले हम राम ने नया काम किया राम ने नया काम किया तो यह क्या होगा सब्द जोड़कर वाक्य बन गए जहां से अर्थ निकलता है तो इसलिए इसलिए भवार्थ की बात करें तो वाक्यों में जो है कि वाक्य जब जूरते हैं तो इसका भावार्थ निकलता है लेकिन वर्ण का भावार्थ नहीं निकलता है तो इसलिए अगर भावार्थ के अधार पूछा जाए तो सबसे छोटी ही क्युटक्य और सबसे बड़ी काई भी वाक्य कोगी एक बार फिर से रिपिट कर दूं तो त stipends hours वाक्य सभशसरेख च्छोटा आंग वार्न होगा वासस कर बढ़ा आंग वाक्य होगा क्यूकि अर्फ नहीं डांग वाक्य होगा अवं इसका अर्थ तो नहीं निकलता ता भावार्थ कहां से निकलेगा अवसलिए अगर कैसा रहना निकलता है इत्फन निकलता है तो जरूरी भासा की तीनंग होते हैं वर्न स्ब्द और वाक्य हम ने का अर्थ के अधार भासा के दूंग होते हैं सब्द और वाक्य हम ने समझाए इस बात को भवारत के अधार पके ऊलेक वाक्य व्हा कि चोटी एकाई वर्ण वर्ण होती है तो घोनी कहां से आगए ब्हासा की सबसे चोटी उलुल यॉड्ल almonds को लिखा जाता है उसे लिखी Bowl है और लिखित सब्द को ना दिया जाए, सिर्फ कहा जाए कि भासा की सबसे छोटी इकाईं तो भी वर्ण होगा, लेकिन अगर कहा जाए कि भासा की सबसे छोटी मौखिक इकाईं, तो क्या होगी, धोनी होगी, क्योंकि मौखिक है तो मतल़ लिखा नहीं जाएगा, तो धोनी को लिखा तो कभी भी धौनिकोए इंसर नहीं देंगे तब ब surveillance आएगा लोई भांड वाथ की सबसे बड़ी इकाई विभाख्या अर्थ के अधार पर लो उपन सब्से चोटी जोके अधार सब्द संरचना की चारी काईं होती है सब्द संरचना मतलब सब्दों से नया सब्द बनने के लिए कि प्रकार से सब्द बन सकता है संधी के द्वारा बन सकता है समास करके बन सकता है उपसर्ग के द्वारा प्रत्य के द्वारा यानि कि दो सब्दों के बीच में संधी अगर करेंगे तो एक नया सब्द बनेगा जैसे सम प्लस आचार यह हो जाएगा सम आचार सम आचार यह सम है तो साम कैसे हो गया वह बाद की बात होता है लेकिन कैसे होता है बाद की बात है बाद में देखेंगे तो यह संधी हो गई क्या हुआ इनमें और इनमें संधी हो गई अलांकि इसे संधी नहीं बोलते हैं इसे बोलते हैं संयोग बोलते हैं तो अलग चीज है आप समझें संधी हो गई इसमें जैसे राम प्लस अयन राम प्लस अयन ती हो जाएगा रमायण तो यह राम प्लस अयन रमाड क्या हो गए राम एक सब्द है अयन एक सब्द है दो सब्दों के मिलाकर रमाड बन गए तीसरा सब्द कनिनमाड हुआ यहां राम एक सब्द है अचार एक सब्द है दूनों के मिलाकर समचार एक नया सब्द बन गए तो नया सब्द बनाने के ल जैसे आगंदुख इस प्रकार से बहुत सारी सब्द होते हैं जो समास्के होते हैं जैसे सितोष्ण एक सब्द है सितोष्ण इसका आर्थ होता है सीत प्लस उष्ण सीतव जान पूल आँ या उष्ण सीत या थणडा गरम या एक्लिफ सब्दों को एक नया सब्द असे सब्ण रंड़ जय जय करें सम प्लस अचार सम अचार अभीहम बनता है सम एक उपसर्ग होगा अचार एक सब्ध हो गया तो यह उपसर्ग के अधार पभीनाए सब्द हो जो जाएगा तो यह भी सब्ध यहां से बन सकता है तो सब्ध बनाने की चार अधार है क्यानि सब्द सन रश्नां क리 गांया होती है संधी समास ऊसरग और और प्रत्य यहां से सब्दें क्र Common वैं आपने में सम्पडों में तोड़ा ही नइजा सकता है तो रूड़ सब्धों में जिसे तोड़ा सब्द परिवर्तन की चारी का यहां होता है कई सब्दों की नया सब्द बनाना और यहां उसी सब्द को बदल देना इने प्रकारी सब्द परिवर्तन की विचारिकायां होती है लिंग वचन काल और कारक लिंग के अधार बदल सकते हैं जैसे जेट का जेठानी यह आया था हास्टल वार्डर में तो यह लिंग के अधार बदल गया बचन के अधार पर बच्चा बच्चे तो यह बचन के अधार बदल गया काल के अधार पर राम रोटी खाता है तो राम रोटी खाता था भाई की जगह पे था आ गया तो काल के अधार बन सकता है, कारक के अधार पर राम ने रोटी खाया, राम रोटी खाया है, इस प्रकार से, तो कारक के अधार पर ये सब आगे आएगे, तो आगे डिजल स्पढ़ेंगे, अभी सिर्फ हम उसका इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, उपसर्ग प्रत्य निपात अब्बे शरूप ह मतलब की अब्बे के जैसे होते हैं, अब्बे नहीं होते हैं, उपसर्ग प्रत्य और निपात अब्बे क्यों नहीं होते हैं, क्यों अब्बे स्वरूप होते हैं, क्यों ये पूरा सब्द होते हैं, एक सब्दांस होते हैं, उपसर्ग के वाल सब्दांस होते हैं, पुरा लेकिन पूरे सब्दे के रूप में प्रयोग नहीं होता है तो इसके बारे में आगे आएगा आवी उपसर पढ़ते जब पढ़ेंगे तो लीपी के बारे में थो देख लेते हैं लीपी लीपी का विकास कैसे हुआ है तो सभी हम बोलता है ना कि सभी लीपियों का विकास ब्राम्हें लीपे से हुआ है और सभी भासाओं का विकास लेके लेकिन प्राम्ही लिपी से सबंढ़ का विकास कैसे हुआ है और ये जैसी लिपे का खब र्याम्ही से लीपेहि distracting लेगिनालिफीर ट्राम्ही का भिया सटश्षिन भारत में सिल भारत की लिप्र होत्यास sets इस प्रकार की जो भी भासा बोलेए दच्री बामी लिपियों कभिकास उत्त्र भारत की लिपियों कभिकास हुआ हे उत्तर पहले गुप्त धित्स भrem लीपिट फिर कुटिल इसके बद पुटिव category बढाज दो भागों बढ़ गई हैं इसके पूराइब पूरह दोभागों बढ़ लिप्वा को रिपक ध exercise नांगरि लेफि कष्टमी भार्त में बनी इस से गुरु मुखी, कश्मीरी, लहंदा और टाकरी इन सब लिपियों का विकास हुआ है गुरु मुखी, कश्मीरी, लहंदा और टाकरी गुरु मुखी लिपियों से पंजाबी भासा का विकास हुआ है कश्मीरी भासा से कश्मीरी लिपियों में सिंधी भासा का विकास हुआ है तो इस प्रकार से अनलोग भासां बिक्सित हुई है दच्कंधि नागरी लिपी में हैं नागरी लिपी परना दो भागम बटी एक पूरवी नागरी और एक फस्चमी नागरी पूरवी नागरी यहांने कि बंगला असमिया और उडिया भासा का में बनी है पहस्च्ठमी नागरी में डेंद्र नागरी में देवनाड़ी राजस्थानी गुजराती महाजनी और कैंती इन सब लीपियों का विकासुआ का भ है और मफति नागरी सा यह यह इदर इंधर इहां से इधर जो रहा है पर दर का चेत्र रहे है और का चेत्र है इस इन उचेट्रों में सारदा लेपी का विकास हुआ यहां से नागरी लिवें पस्चमी नागरी और पुर्वी नागरी तो इधर पस्चमी नागरी इधर इन सब छेत्रों में पस्चमी नागरी का विकास हुआ है तो आप ध्यान देंगे इस बात को भासा कुछ भसाने और उसकी लीपिया इसको ठख लाएते हैं कुछ भसा जो अंग्रेजी जिञाती है जैसे अंग्रेजी ज दो लेबेस इसов लिखजयते हैं प्रेंच जर्मन इशनिस और पॉलिस यह सब्दों यह सब्धव साइन अभिशतर ऑस आने सिंतेशों की तुरू मोखी लिपी जो है इसमें पंजाबी लिखे जाती अभी पिछे मैंने बताया हारसी लिपी हारती में उर्दू और फार्सी लिखे जाती है अगर लिफी अर्भी आप खेसे और फार्सी आर्बी समे करें खें जिसे संस्कृत और हिंदी की लिपी एक है देवनागरी उसी प्रकार से आर्बी और फार्सी की लिपी एक ही है और उर्दु की भी रूसी लिपी रूसी बुल्गेरियन रूसी भासा में रूसी लिपी में रूसी भासा और बुल्गेरियन भासा लिखे जाती है राजास्थानी हिंदी पहाड़ी हिंदी और विहारी हिंदी इस में खड़ी बोली जिसे कैरी कवरी बोलते हैं परजभासा, हर्यानवी, बुंदेली और कन्नवजी पुर्वी हिंदी में आएगा आवधी, बगहली, थ trous गढधी राजस्थानी में जैपूरी पुर्वी में जैपूरी पस्ची में मारवाड़ी नार्त में यानिक उत्तर में मिवाती और दश्ण में मालवी यह भसाई आएगी राजस्थानी भासा हिंदी में पहाड़ी हिंदी में आएगा कुमायूनी पस्चमी पहाड़ी में और मद्यव करेकंड के खाले चंत्ट करें गड़वाली अब भौजपूरी मैथिली और मगः भासा बोले जाती है तर में लृष ही हन इदर पस्चमी हिंदी, इदर पुर्वी हिंदी, इदर पहाडी हिंदी, इसमें राजस्थानी हिंदी, इदर जैपूरी, इदर मारवाडी, इदर मेवाती, इदर मालवी, रचिन में, तो यह सब भासा यह बोली जाती हैं अब पूर्वी हिंदी बोल गेत पूर्वी हिंदी में आवधी इधर इधर पूर्वी हिंदी आने कि उत्तर प्रदेश के पूर्वी छेत्र में पूर्वी हिंदी उत्तर प्रदेश के पश्चिमी छेत्र में पश्चिमी हिंदी आवधी शत्तिस गड़ी बगेली इत्यादी नेक्स्ट टापिक होगा, वर्ण माला के बारे में, तो वर्ण माला के बारे में, नेक्स्ट एपीशोड ही पुढ़ेंगे, अभी के लिए इतना ही, अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, तो सस्क्राइब कर लिए जे चैनल को, वीडियो को लाहिक करे, अधिक साधिक सेयर क करें हमारे चैनल को सपोर्ट करें और हम आपके लिए इससे भी अच्छा अच्छा कंटेंट आपके पास लेकर आते रहेंगे तो प्लीज सपोर्ट अस थाने बाद